जयनगर थाना पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर बीती रात थाना क्षेत्र के बस्ती पंचायत के दुर्गा मंदिर समीप एक शराब लदी तीन पहिया व चार पहिया वाहन सवार सहित चार शराब तस्कर को किया गिरफतार। मधुबनी जिला के जयनगर थानाध्यक्ष संजय कुमार के नेतृत्व में एसआई अरविंद कुमार व बीएमपी जवानों के सहयोग से मंगलवार की रात शराब लदी तीन पहिया वाहन बीआर 07 जे 0846 मालवाहक टेम्पू में लदे 10 बोरी नेपाली शराब और एक चार पहिया वाहन बीआर 32 पीए 3697 में सवार चार शराब कारोबारी को गिरफ्तार किया है। थानाध्यक्ष संजय कुमार ने थाने में आयोजित प्रेस वार्ता कर जानकारी देते हुए कहा कि शराब के साथ गिरफ्तार कारोबारी थाना क्षेत्र के कमला बांगी गांव निवासी राजकुमार ठाकुर का पुत्र विनोद कुमार ठाकुर, विंदेश्वर साह का पुत्र मनोज कुमार साह, सूर्यदेव पंजियार का पुत्र राधेश्याम पंजियार एवं योगिया निवासी रामाधार सिंह का पुत्र विष्णुकांत सिंह हैं। थानाध्यक्ष ने बताया कि जब्त वाहन से कुल 10 बोरियों में, में 1500 बोतल नेपाली देशी शराब बरामद किया गया है। इस अवसर पर थानाध्यक्ष संजय कुमार, एसआई अरविंद कुमार, बीएमपी के मुकेश कुमार, नरेंद्र कुमार, हीरालाल, धीरज झा समेत अन्य जवान मौजूद थे। पुलिस ने चोरी के एक बाइक के साथ थाना क्षेत्र के बस्ती पंचायत सिमाड़ सिरहा नेपाल निवासी विशेश्वर यादव के पुत्र ज्ञान कुमार यादव को गिरफ्तार किया है। थानाध्यक्ष संजय कुमार ने बताया कि गिरफ्तार व्यक्ति न्यायिक हिरासत में मधुबनी भेजा जाएगा।
नेपाल बॉर्डर से जो है दो गाड़ी पर काफ़ी मात्रा में शराब लेकर लोग जा रहे हैं। तो गुप्त सूचना के आलोक में इसमें घेराबंदी करके यहाँ रेलवे गुमती दुर्गा स्थान के पास में लोग को पकड़ा गया है। काफ़ी मात्रा में जो भी जो जिनकी गाड़ी है, जिनकी गाड़ी पर सामान लोड है, वो आगे आगे और जो भी हैं तो उनके साथ ही आगे आगे गाड़ी मैजिक गाड़ी पर चल रहे थे और पीछे पीछे सामान लदी हुई जो माल मालवाहक टेम्पो है उस पर करीब दस कार्टून दस बोरा में करीब पचास कार्टून शराब है। देसी शराब सब नेपाल से जो नेपाल से ले आके एनआरआर तरफ कहीं बेचने ले जा रहे थे। तो उसी में गुप्त सूचना पर से माल पकड़ाया, दोनों गाड़ी पकड़ाई और चार लोग गिरफ्तार किए।